नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त PRADEEP KUMAR BANGDE। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर कोई भी सुझाव हो तो आप मुझे मेल कीजिए। अगर आप कोई भी चीज़ जानना चाहते हैं तो आप मुझे जो है कमेंट भी कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। तो प्रोग्राम के आखिरी में मैं आपको अपना मेल आईडी जो है जो फ्लैश करूँगा। तो आइए दोस्तों, आज हम जिस बारे में बातचीत करने जा रहे हैं और जिस जो समस्या है उसका समाधान हम करेंगे। तो किसी ने पूछा था कि भाई पसीने से बहुत जो है बदबू आती है, तो इसका कुछ घरेलू उपाय बताइए। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कुछ घरेलू उपाय। हाँ दोस्तों, पसीना आना एक सामान्य प्रक्रिया होती है और शरीर को ठंडा रखने के लिए ये ज़रूरी भी है, लेकिन जब ये अत्यधिक मात्रा में आने लगता है और इसके कारण शरीर में बदबू पैदा होने लगती है, तब ये एक समस्या हो जाती है। पसीने की बदबू को हटाने के लिए मैं आपको कुछ घरेलू उपाय बताता हूँ दोस्तों। तो आइए, पहला उपाय है बेकिंग सोडा। हाँ दोस्तों, बेकिंग सोडे के बारे में हम सभी जानते हैं, केक में इस्तेमाल होता है, ये बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल होता है। तो ये है बेकिंग सोडा। आपको करना क्या है, ये बेकिंग सोडा लेना है और उसके बाद आपको लेना है नींबू। ये देखिए नींबू है, तो ये नींबू का रस लेना है इसका और बेकिंग पाउडर का पेस्ट बनाइए। तो ये पेस्ट बनाने के लिए अपने हिसाब से जितनी बड़ी जगह है या मतलब जहाँ भी आपको लगाना है, अंडर आर्म्स में जहाँ भी लगाना है, तो इसका रस निकाल लीजिए और इसमें जो है बेकिंग सोडे को मिलाइए और अपने अंडर आर्म्स में लगा दीजिए। लगाने के बाद इसे थोड़ी देर रहने दीजिए, कम से कम पाँच से दस मिनट रहने दीजिए। अब इसे धो लीजिए आप। अब इसके कुछ ही देर बाद आप नहा लें। तो ये था पहला उपाय। अगला उपाय मैं आपको बताता हूँ। हाँ दोस्तों, अगला उपाय है सेब का सिरका। आइए देखिए, ये देखिए, ये है सेब का सिरका। तो एप्पल सीडर विनेगर है ये, देखिए। तो इसको क्या करना है, बहुत ही आसान तरीका है। कॉटन आपके पास मिल जाएगा, रुई जो हर घर में मौजूद होती है। तो इसको करना क्या, रुई को जो है इसमें भिगाना है और अपने पूरे शरीर में इसको लगाना है। खास तौर से अंडर आर्म्स में इसको लगाइए और जैसे, जैसे कि बगल में हो गया, आप इसको रुई से लगा के 10 से 15 मिनट तक रहने दीजिए। 10-15 मिनट रखने के बाद आपको जो है जो है इसको रखने के बाद आपको नहाना है। अगर आप नहा नहीं सकते हैं, अगर कोई जल्दी में हो तो आप गुनगुने पानी से जो है इसकी सफाई कर सकते हैं, कपड़ा भिगो के। और एक उपाय और बता देता हूँ मैं इसी का। तो इसका एक उपाय ये है कि आप कीजिए, अगर नहाने वाले हो तो नहाने से पहले एक कप, एक कप जो है आपको एप्पल विनेगर लेना है और इसको जो है एक कप विनेगर को आपको गर्म पानी में डाल दीजिए और उस पानी में आप जो है 10 मिनट से 15 मिनट तक के बैठ जाइए, बैठिए उसमें, और उसके बाद आप नहा के जो है वो हो जाइए। तो इससे भी आपके शरीर की जो है बदबू वो समाप्त हो जाएगी। और एक और आसान उपाय मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको पसीना बहुत आ रहा है और बदबू आती है आपके पसीने से, लोग आपके पास नहीं बैठना चाहते हैं, तो ये छोटे मोटे घरेलू उपाय मैं आपको बताता हूँ। तो इसको जो है आपको जो है एप्पल विनेगर को जो है एक गिलास पानी में जो एक से दो चम्मच डालिए और इसे पी जाइए। तो ये जो है आपके अंदर जो पसीना है, गंदा पसीना, वो जो है आना धीरे धीरे जो है पसीना जो है वो जो है आएगा, वो तो आना ही है, लेकिन जो साफ पसीना आएगा जिससे बदबू कम आएगी। तो अगला उपाय है दोस्तों नींबू। हाँ दोस्तों, नींबू का जो है बहुत ही जो है नींबू एक फ़ायदेमंद होता है। तो इसको दो हिस्सों में काटिए और अपने स्किन पर रगड़िए। तो दोस्तों इसे जहाँ भी अंडर आर्म्स है वहाँ पे इसको लगाइए, तो इससे बदबू आना जो है वो बंद हो जाएगा। हाँ दोस्तों, अगला उपाय है मेहंदी। तो हर घर में मेहंदी होती है, तो जो है मेहंदी लाइए। तो, तो मेहंदी को आप करना क्या है, आपको मेहंदी को आपको जो है घोलना है, पेस्ट बनाना और अपने सारे शरीर में इसको लगा दीजिए पतला पतला, और ये नहाने से पहले करना है। और इसको लगा के जो है आप जो है पंद्रह से बीस दस मिनट तक के जो है उसको लगे रहने दीजिए। उसके बाद आप नहा लीजिए। इससे जो आपको जो है जो है बदबू आना धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। मेहंदी का तेल मिलता है बाज़ार में, तो मेहंदी का तेल लाइए, उसको अपने अंडर आर्म्स में लगाइए, तो इससे भी आपका जो है बदबूदार पसीना आना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों ये जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने मित्र PRADEEP KUMAR BANGDE को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।